जो बच्चे class 10th और ट्वेल्थ की तैयारी करना चाहते हैं और जून से पढ़कर टॉप करने का, यहाँ पर मैं आपको इस वीडियो में तरीका बताऊंगी किस तरीके से आप जून से पढ़कर टॉप कर सकते हैं। ठीक है, बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी जिससे कि आप आसानी के साथ बहुत ही कम समय में, कम घंटों में, ज़्यादा आपको पढ़ना भी नहीं पड़ेगा, सिर्फ आधे आधे घंटे सभी सब्जेक्ट को देने हैं। उसके बाद आपके बहुत ही अच्छे मार्क्स आने वाले हैं, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको 2024 में टॉप करने का बहुत ही सरल तरीका बता रहे हैं। इस तरह से अगर आप लोगों ने तैयारी कर ली तो आप लोग टॉप करने से आप लोगों को कोई भी नहीं रोक सकता है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए जून से पढ़कर टॉप कैसे करें। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जून से पढ़कर टॉप किया जा सकता है। हर स्टूडेंट जो टॉप करता है वह जून से पढ़कर ही टॉप करता है। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और class 10th और ट्वेल्थ की तैयारी करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ class 12th और टेंथ की आज सब्जेक्ट की तैयारी कराई जाएगी और आप लोगों को आसानी पूर्वक जितना आसान हो सकेगा उतना आसान आप लोगों को सारी चीज़ों को समझाया जाएगा, ताकि आप लोगों के दिमाग में बैठ जाए, आपको रटना कोई चीज़ ना पड़े। तो अभी तक आपने बहुत इंजॉय किया, आप शादी में गए, रिश्तेदारी में गए और घूमे फिरे, बहुत ऐश मौज किया। अब टाइम आ गया है कि सीरियस होने का, यानी कि सीरियस होने का मतलब है कि पढ़ने का। अब टाइम आ गया है कि आप लोग पढ़ाई करो। अगर आप लोगों को सच में 95 स्कोर प्राप्त करना है तो जो जून से बच्चा स्टार्टिंग कर देगा वो बहुत ही आसानी के साथ सिर्फ आधे घंटे पढ़ाई करके और 95 क्रॉस कर जाएगा। ठीक है, ये पूरी फुल गारंटी के साथ मैं बताती हूँ। अगर आप जून से स्टार्टिंग कर देते हो, बहुत ही कम बच्चे, यानी कि 100% में 10% ही बच्चे जो जून से स्टार्टिंग करते हैं, इसीलिए वही टॉप करते हैं। तो चलिए अब आप लोगों को बता देते हैं कौन सा तरीका अपनाना है कि आपका सिलेबस भी कंप्लीट हो जाए और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाए और प्रीवियस ईयर और प्रैक्टिस सेट सारी चीज़ों को आप कवर कर सको बहुत ही जल्दी से। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो सबसे पहले आपको देखिए, कोई भी चीज़ स्टार्टिंग करने से पहले आपको गोल बनाना होगा। ठीक है, जब आपका गोल नहीं होगा, जिससे आपको कुछ पता नहीं है कि आपको करना क्या है, आप जब शुरू से ही समझ के रखोगे कि हाँ हमको यही चीज़ करना है। ठीक है, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि गोल बनाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे आपको जितना भी परसेंट पाना है, कभी भी गोल आप लोग बनाओ तो बड़ा बनाओ। ठीक है, जैसे यहाँ पर देखिए सौ परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट और नाइन्टी परसेंट ने गोल कंफर्म कर लिया, आपका गोल निश्चित हो गया। अब आप एक काम करो, एक चार्ट बनाओ, उसमें अपने गोल को लिखो, यानी कि 95% आपको पाना है, ये चार्ट बनाओ। जहां आप सोते हो वहां पर ये चार्ट लगा दो। उसके बाद सुबह सुबह जब आप उठोगे तो ये आपको याद दिलाएगा कि आपका गोल क्या है, ताकि आप सुबह सुबह उठकर भटको नहीं, किसी और चीज़ में मन नहीं लगाओ, यानी कि सीरियल, टीवी या फिर क्रिकेट, ऐसी किसी चीज़ चीज़ों में आपका मन न लगे। इसलिए आपको सबसे पहले अपने गोल पर फोकस करना है।
उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए जून से स्टार्टिंग आप कर रहे हो तो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, ठीक है, ये मैं आपको फरवरी में आपका एग्ज़ाम हो सकता है, मार्च में भी हो सकता है, तो ये दो महीने मैं आपको छोड़ देती हूँ, ठीक है। ये आप लोग जो भी है जब आप पढ़े रहोगे तो रिवीजन करोगे एग्ज़ाम के टाइम पे, ठीक है। आपके पास यहाँ पर आठ महीने बचे हैं, यानी कि आठ मंथ आपके पास बचा हुआ है। अब आठ मंथ में आप आसानी के साथ, यानी कि जैसे कछुआ और खरगोश दौड़ रहा है तो कौन जीतेगा? जो खरगोश देखिए दौड़ के जाएगा वो हाँफता हुआ जाएगा और थक जाएगा, अंत में वो लास्ट तक नहीं पहुंचेगा और थक जाएगा, आराम करने लगेगा। बस इसी में देखिए कछुआ निकल गया था। तो वही कहानी आप लोगों को करनी है, यानी कि आप लोग जून से स्टार्ट करोगे तो आप कछुए की चाल चल रहे हो, ठीक है। और जीतता कौन है ये आप सभी को पता है, क्योंकि ये कहानी हर एक बच्चा जानता है। तो कछुआ जीतता है, तो आप लोगों को कछुआ बनना है, स्लो स्लो पढ़ना है, ठीक है, दौड़ना नहीं है, क्योंकि दौड़ने वाले थक जाते हैं और लास्ट तक नहीं पहुंच पाते हैं। अब आप लोगों को मैं बताने वाली हूँ कि आप लोगों को करना क्या क्या करना है, कौन से महीने में आपको syllabus complete करना है, सारी चीज़ों को। सबसे पहले आपको syllabus complete करना है, पहला पॉइंट। उसके बाद दूसरा है model paper, practice set, three year papers और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब आप लोग कहोगे कि ये सारी चीज़ें मिलेंगी कहाँ से? ये सारी चीज़ें आपको Madhuri Classes पे लगातार कराई जाएंगी। जितने मंथ यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ कि इतने मंथ में ये कंप्लीट कराया जाएगा, इतने मंथ में ये कंप्लीट कराया जाएगा, इतने मंथ में ये कंप्लीट कराया जाएगा। तो यहाँ पर आपको सभी चीज़ों को कंप्लीट कराया जाएगा, ठीक है। सौ परसेंट गारंटी के साथ मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ कि सारी चीज़ों को कंप्लीट कराया जाएगा। इसलिए बोल रही हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कहीं पर भटकिए नहीं, भटकने से कुछ भी नहीं मिलता है। आप लोगों का जो है घूमने फिरने में, यही देखने में कि कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है, इसी में टाइम निकल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर syllabus जो है आपको फोर मंथ में, यानी कि फोर मंथ में, अगर मैं आपको कहूँ कि टू मंथ में ही syllabus complete कर लीजिए तो करने को तो आप पढ़ डालोगे, लेकिन आपके दिमाग में सेट नहीं होगा, यानी कि आप समझ नहीं पाओगे। इसलिए आपको समझना भी पड़ेगा। जब आप समझ के करोगे तो आप भूलोगे नहीं, और समझने के बाद क्या होता है कि कोई भी क्वेश्चन का आंसर आप आसानी के साथ दे सकते हो। यानी आप जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये चार महीने आप लोग जो है syllabus complete करोगे, ठीक है। और करोगे कैसे, यहाँ पर Madhuri Classes पर आपको कंप्लीट कराया जाएगा। आपको वन मंथ, वन मंथ में आपको ये सारी चीज़ें कंप्लीट करा दी जाएंगी, यानी कि model paper, practice set, previous year paper, ठीक है, ये सारी चीज़ों को आपको कंप्लीट किया जाएगा। यहाँ पर थ्री इयर्स पेपर दिया जाएगा आपको, थ्री तीन साल के पेपर सॉल्व कराए जाएंगे और प्रैक्टिस सेट आपको ज़्यादा से ज़्यादा कराया जाएगा। और यहाँ पर मॉडल पेपर यानी कि फाइव मॉडल पेपर आप लोगों को सॉल्व कराया जाएगा, ठीक है। ये आपका कंप्लीट कराया जाएगा वन मंथ।
उसके बाद आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तैयार करना है, ये आप करोगे, इसको आपने अक्टूबर में किया। इसी तरीके से आप लोगों को स्टेप वाइज चलना है, ठीक है। उसके बाद देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहाँ से हुआ, नवंबर में, ठीक है। नवंबर में आप लोगों ने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कर लिया। अब देखिए इसको आप लोगों ने तैयार कर लिया है, ये आपके दिमाग में सेट हो गया। जब आप लोग इसको दोबारा से जब रिपीट करोगे तो ये पूरा सेट हो जाएगा। जब आप लोग पेपर देखोगे ना तो पूरा आप छाप कराओगे। अब यहाँ पर देखिए दिसंबर जनवरी में आपको सारी चीज़ों को रिपीट करना है, ठीक है, इसको रिपीट करना है। उसके बाद आप रिलैक्स हो जाओ। अब आप कहोगे परीक्षा सर पर रहेगी और हम रिलैक्स हो जाएंगे, तो यहाँ पर तो आपकी सारी चीज़ों को कंप्लीट किया जा चुका है, आप सारी चीज़ों को पढ़ चुके हैं। आपको क्या करना है, जब आप घबरा घबरा कर पढ़ोगे कि नहीं नहीं मेरा एग्जाम आ गया है, अब हमको पढ़ना है पढ़ना है, फिर आप जो चीज़ पढ़े भी हो उसको भी भूल जाओगे। इसलिए आप रिलैक्स रहो, आप ये सोचो कि सारी चीज़ों को तो हमने पढ़ा हुआ है, सिर्फ हमको रिपीट करना है, एक बार देखना है, तो इनको आप देखोगे। उसके बाद देखिए आपकी पूरी कंप्लीट तैयारी हो जाएगी। उसके बाद जब पेपर आप लोगों का टाइम टेबल आ जाएगा, आप लोग सारी चीज़ों को एक एक बार देख लेना, सिर्फ एक बार देखना रहेगा, आप कॉपी खोलना और सारी चीज़ों को देख लेना, बस आपके दिमाग में सेट हो जाएगा। हर पेपर को आप 95% से ज़्यादा ही अंक आप उठाओगे, ठीक है, हर सब्जेक्ट में, क्योंकि आप लोगों ने खरगोश की चाल नहीं चली है, कछुए की चाल चली है। जो जून से स्टार्टिंग कर रहा है वो समझो कछुआ की तरह चल रहा है और कछुआ ही जीतता है, ये सबको पता है। सबसे मेन पॉइंट यहाँ पर इसको भी आप लोग स्टडी में लगा लेना, राइटिंग पर ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि राइटिंग पर विशेष ध्यान दिया जाता है। तो आपको अपनी राइटिंग भी अगर नहीं बनती है, जो स्टार्टिंग कर रहे हैं class 10th में है, ट्वेल्थ में है, अगर नहीं बनती है तो आप लोग बनाओ, राइटिंग को बनाने का प्रयास करो, यानी कि हर एक वर्ड को, ठीक है। राइटिंग बनाने का भी मैं वीडियो बना दूँगी कैसे आप लोगों को राइटिंग को सुधारना है। तो हर एक वर्ड को आप जिस तरीके से लिखना चाहते हो, एक एक करके, एक एक करके जब आप लिखोगे तो फिर बहुत सारा जब लिख लोगे तो आपकी राइटिंग अपने आप सुधर जाएगी। तो I hope कि मैंने आप लोगों को सारी चीज़ों को समझा दिया है कि आप लोग को जून से स्टार्टिंग करने से क्या-क्या फ़ायदा होने वाला है और सारी चीज़ों को आप सच में अगर 95 स्कोर करना चाहते हो तो आप जून से स्टार्टिंग कर दो और सारी चीज़ों को Madhuri Classes पे आपको पढ़ाया जाएगा। तो लगातार आप लोगों को क्लास कराया जाएगा। और जो जो बच्चा इस वीडियो को देख रहा है अपने दोस्तों को भी शेयर कर दे ताकि सभी लोगों को पता चल जाए कि, कि क्लास स्टार्ट होने वाला है। और लगातार आप लोगों को पोस्ट के जरिए भी क्वेश्चन दिए जाएंगे, जो आपके हिंदी गद्य साहित्य, पद्य साहित्य और जो आपके ऑप्शनली क्वेश्चन होते हैं वो पोस्ट के जरिए, स्टोरी के जरिए सारी चीज़ों को दिया जाएगा। तो सब कुछ इंपॉर्टेंट है, पोस्ट देखना भी और स्टोरी देखना भी सब इंपॉर्टेंट है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों को शेयर जरूर कर दे क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है class 10th और 12th के लिए 2024 की जो बच्चे तैयारी करना चाहते हैं।